Hello and welcome to online study best plus. मैं हूं amit shukla। Ethics के थिंकर सीरीज में आपका स्वागत है। अब हम लोग नेक्स्ट थिंकर पे बात करते हैं और बिना इधर उधर की बात किए हुए हम लोग सीधे टॉपिक पे आ जाते हैं। ठीक, तो हमारा जो अभी थिंकर्स हमको पढ़ना है दैट इज़, किसको पढ़ना है, थॉमस हॉब्स पढ़ चुके हैं, जॉन लॉक पढ़ चुके हैं, bentham, हम लोग bentham के बारे में पढ़ेंगे। ठीक है, bentham क्या कहते हैं कि अगर आपका कोई एक्शन ऐसा है जो प्लेजर दे रहा है then that is moral, and if whatever action you are going to take if that gives pain that is immoral. मतलब अगर ज़्यादातर लोगों को उससे आनंद आ रहा है, राइट, सरकार का ऐसा कोई डिसीजन है या आपका अपना स्वयं ऐसा कोई डिसीजन है जिससे आपका, अगर, अगर आप सरकार हैं तो ज़्यादातर लोगों को अगर उसमें से प्लेजर मिल रहा है देन वो मोरल है, अगर उसमें से आपको और ज़्यादातर लोगों को pain मिल रहा है तो आपका क्या हो जाएगा, इमोरल हो जाएगा। ठीक है ना। क्या कहते हैं ये कि if you whatever action you are going to take if that gives you the pleasure that action will be, uh, moral, and if that particular action is creates pain then that action will be immoral. तो आपका जो एक्शन है वो मोरल है या इमोरल है वो कैसे तय होगा, वो कैसे तय होगा? अगर वो प्लेजर दे रहा है तो वो मोरल है, और अगर वो pain दे रहा है तो वो इमोरल है। ठीक है, दूसरा, इनके प्लेजर के बारे में इनका क्या कहना है, बड़ा रोचक इन्होंने बातें कही हैं प्लेजर के बारे में। प्लेजर जिसे हम लोग हिंदी में आनंद कहते हैं, राइट। कहते हैं कि प्लेजर शुड बी डायरेक्ट, ऐसा ना हो कि मैं कुछ करूं फिर उससे कुछ होगा तो मुझे आनंद आएगा। प्लेजर वही है जो डायरेक्ट हो, जो डायरेक्टली मिले। जैसे मुझे आइसक्रीम खाने से मुझे आनंद मिलता है तो आइसक्रीम मैंने खा ली, मुझे डायरेक्ट मज़ा आ गया, प्लेजर आ गया। अब ऐसा नहीं कि मैं आइसक्रीम खाऊंगा तो उस आइसक्रीम वाले के दुकान चल जाएगी तो उससे वो अब उसके घर में पैसा जाएगा तो अपने बच्चे को वो ट्यूशन दे पाएगा, कल वो फिर आके मुझसे बोलेगा कि भैया आपने जो मेरे यहाँ आइसक्रीम दस ठो खाई थी उससे मुझे पैसा मिला, मैंने बच्चे को ट्यूशन लगा दिया, ये सुन के मुझे बड़ी खुशी हुई। तो bentham के अकॉर्डिंग ये प्लेजर नहीं है, आप आइसक्रीम खाओ सीधे आनंद लो, मतलब प्लेजर ऐसा होना चाहिए जो डायरेक्ट हो, इनडायरेक्ट ना हो। क्या? Pleasure should be direct, pleasure should be direct, Second, it should not be followed by pain. It should not be followed by pain. अब जैसे मान लीजिए कि आप प्रिपरेशन कर रहे हो, कल आप एसडीएम बनोगे, डीएम बनोगे, फिर आपको आनंद आएगा, तो bentham के अकॉर्डिंग ये आनंद नहीं है। अगर ऐसा कोई आनंद जिसके लिए आपको तकलीफ झेलनी पड़ रही है, पहले आप तकलीफ लो उसके बाद आनंद आए, तो bentham के अकॉर्डिंग वो आपका प्लेजर नहीं है। Pleasure should not be followed by pain. ऐसा ना हो कि आनंद लेने के लिए हमें तकलीफ से गुजरना पड़े, bentham के अकॉर्डिंग वो प्लेजर नहीं है। तीसरा, it has quantity not quality. क्या कह रहे हैं कि जो प्लेजर है वो क्वांटिटी में मेजर किया जाता है, कि इनके एक मतलब है कि एक आइसक्रीम खाने से अगर मुझे इतना मज़ा आया तो दो आइसक्रीम खाऊंगा तो इतना मज़ा आएगा, और दस आइसक्रीम खाऊंगा तो इतना मज़ा आएगा। तो आप इनके पॉइंट से डिसएग्री कर सकते हैं, बट उन्होंने जो कहा वो हमें जानना तो पड़ेगा ही कि जो आनंद होता है वो मात्रात्मक होता है, गुणात्मक नहीं होता है। कि अगर कोई चीज़ थोड़ी देर करके आपको इतना ज़्यादा मज़ा आ रहा है और वही चीज़ अगर आप देर तक करेंगे तो आपको ज़्यादा मज़ा आएगा, उसमें क्वालिटी का कुछ लेना देना नहीं है। यानी कि it has quantity not quality, मतलब एक आइसक्रीम खा के अगर इतना मज़ा आया तो दस खा के इतना आएगा, इनके अकॉर्डिंग ये प्लेजर है। तो हमने क्या देखा, it should be direct, it should not be followed by pain, it should not be followed by pain, it should be direct and pleasure has quantity not quality. इसके अलावा जो एक चीज़ है वो हम ये देख सकते हैं कि जो प्लेजर होना चाहिए वो बहुत इंतज़ार के बाद में नहीं आना चाहिए, प्लेजर तुरंत आना चाहिए। तो it comes या it should be immediate या it should be immediate. अब इस चीज़ को लेकर इनकी बहुत क्रिटिसिज्म होता है, ठीक है, तो इनका क्रिटिसिज्म हम लोग बाद में करेंगे। अभी हमने देखा bentham क्या कह रहे हैं कि आपका एक्शन सही है या गलत है ये किस आधार पे तय होगा। If that action gives the pleasure it is moral, if that action give the pain that is immoral. And what he said about pleasure, pleasure के बारे में उन्होंने कहा, ये भी हमने देख लिया, ठीक। अब स्टेट के जो एक्शन है वो सही है या गलत है ये किस पैरामीटर पे देखा जाएगा, तो उसके लिए उन्होंने कहा है कि स्टेट के जो एक्शन हैं उसमें सही है या गलत है, उसमें एथिकल डिलेमा अगर आपको पता करना है तो कैसे पता करेंगे कि अगर सरकार का कोई एक्शन मैक्सिमम लोगों को मैक्सिमम प्लेजर दे रहा है, that happiness दे रहा है, that means that action of the government is okay और गुड और मोरल। तो क्या कह रहे हैं स्टेट्स के एक्शन के बारे में, if that action gives maximum happiness to maximum people, it is moral and good. कि अगर सरकार का कोई निर्णय ज़्यादातर लोगों को हैप्पीनेस दे तो सरकार का निर्णय ठीक है। अब इसी पे हम लोग एग्जाम्पल के पे कह सकते हैं, जैसे एनकाउंटर हो गया, एनकाउंटर सही है या गलत है, कभी केस स्टडी में आ जाए, राइट। तो according to Bentham encounter is okay और moral because it gives maximum happiness to maximum people. तो अगर सरकार, कोई सरकार के द्वारा एनकाउंटर हुआ, उसमें से कोई अपराधी मारा गया, तो आप देखोगे बहुत सारे लोगों को लगता है कि अगर यही, यही केस कोर्ट में जाता तो 10 साल बाद कहीं लोगों को सज़ा मिलती, तब तक लोग उसे भूल चुके होते हैं, तो प्लेजर तो आता बहुत समय बाद। लेकिन bentham के अकॉर्डिंग क्या है, प्लेजर शुड बी इमीडिएट। तो किसी ने अपराध किया, लोगों ने देखा, सरेआम उसके वीडियोज़ हैं, फुटेज हैं, अवेलेबल है, साबित हो चुका है कि इसी ने किया है। लेकिन हमारे यहाँ कोर्ट का सिस्टम क्या है कि न्याय से ज़्यादा उनको प्रोसीजर पे यकीन है। They are more concern about the procedure and less concern about the justice. जबकि होना क्या चाहिए, justice should prevail over the procedure. तो हमारे यहाँ प्रोसीजर पे ज़्यादा तवज्जो होता है और न्याय पे कम होता है, ठीक। तो अगर आपको एनकाउंटर पे कोई केस स्टडी आ जाती है तो आप किस थिंकर को कोट कर सकते हो, bentham. तो थिंकर पढ़ने का उद्देश्य मेरा यही है, पढ़ाने का उद्देश्य यही है कि डायरेक्ट क्वेश्चन भी कर पाओ और केस स्टडी का कोई क्वेश्चन आए, अगर आप उसमें ये कोट कर देते हो bentham को, डैम श्योर आपको दूसरों बच्चों से बहुत अच्छे मार्क्स मिलेंगे। Is that very clear? ये हमने bentham के बारे में देख लिया, ठीक है, कि pleasure and, uh, moral and immoral के बारे में इनका क्या कॉन्सेप्ट है, फिर प्लेजर के बारे में ये क्या कहते हैं, प्लेजर कैसा होना चाहिए, और सरकार के लिए पैमाना क्या इन्होंने तय किया है कि if any action of the government gives maximum happiness to maximum people, that particular action of the government is moral and good, and if that and if it not give happiness to maximum people then it is not good. लेकिन यहाँ पे एक प्रॉब्लम इन्होंने किया, इन्होंने कहा कि it has quantity not quality. तो अब मान लीजिए कि <clears throat> sorry, हाँ, जो नई चीज़ उन्होंने बोली वो ये कि यहाँ पे जो हैप्पीनेस है वो नंबर के ऊपर प्रिवेल करती है। थोड़ा यहाँ पे थोड़ा सा टफ होगा समझना, लेकिन आप ध्यान से समझिए। प्लेजर के बारे में तो क्या कह रहे हैं कि it has quantity not quality, लेकिन हैप्पीनेस के बारे में क्या कह रहे हैं कि if there is any debate between the number and extent of happiness, then extent of happiness will prevail over the number. समझिएगा उदाहरण कहने, कहने का कि, कि सरकार के किसी एक्शन से 10 लोग हैं जो बहुत ज़्यादा खुश हुए, और 90 लोग हैं जो खुश हुए लेकिन बहुत ज़्यादा नहीं, तो सरकार का कौन सा एक्शन लेना चाहिए जिसमें ज़्यादा मात्रा में लोग, मतलब जिसमें भले लोग कम हैं लेकिन उनकी खुशी का जो पैमाना है वो बहुत हाई है। So if extent of happiness, sorry extent of happiness should prevail over the numbers of people. अगर 90 लोग हैप्पी हैं लेकिन ठीक ठाक, लेकिन 10 लोग बहुत ज़्यादा हैप्पी हैं उस डिसीजन से, तो सरकार को वही डिसीजन लेना चाहिए जो बहुत ज़्यादा लोगों को हैप्पी करे। तो क्या है सेकेंड इस पॉइंट समझने वाला कि extent of happiness, extent of happiness prevail over number of people. कि अगर 10 लोग बहुत ज़्यादा खुश हैं, 90 लोग खुश हैं मात्र, लेकिन बहुत ज़्यादा नहीं है, तो 10 को जो पसंद है वो करो। So indirectly he he supporting aristocracy, ठीक है। तो इनडायरेक्टली जब वो कह रहे हैं कि extent of happiness matters, number matter नहीं करता है, यानी 10 अमीरों को अगर आपने कोई योजना चलाई वो बहुत ज़्यादा फ़ायदा कर गई, गरीबों को उससे भला है लेकिन बहुत ज़्यादा उनको भला नहीं हो पा रहा है, अमीरों का ही ज़्यादा भला हो रहा है, तो जहाँ पे ज़्यादा हैप्पीनेस हो वही काम करो। तो कहीं ना कहीं किसको, किसको प्रमोट कर रहे हैं, he is promoting the aristocracy. तो अगर bentham को क्रिटिसाइज करना है तो आप एरिस्टोक्रेसी को फेवर कर रहे हैं इनडायरेक्टली, जब इन्होंने ये हैप्पीनेस का कॉन्सेप्ट दिया, ऐसे आप कोट कर सकते हैं। सो आई होप आपको bentham भी समझ आया होगा। सो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, और यकीन माने अगर आप इस ढंग से आप आंसर राइटिंग का अपना फॉर्मेट देते हो, आप बहुत कम समय में अच्छा मार्क्स गेन कर सकते हो। Thank you so much.